सुस्वागतम बच्चों, आज हम वर्णमाला में व्यंजन पेज नंबर 16 से 18 तक पढ़ेंगे। झ से झंडा झंडा ऊँचा रहे हमारा। बच्चों, ये हमारे भारत देश का झंडा है। झ से झाड़ू झाड़ू का उपयोग हम घर की सफ़ाई के लिए करते हैं। झाड़ू खजूर की पत्ती, नारियल की पत्तियों से भी बनाए जाते हैं। आजकल प्लास्टिक से बने झाड़ू का भी उपयोग किया जाता है। झ से झूला झूला सभी बच्चों को बहुत पसंद आता है। हम बचपन से लेकर बड़े होने तक झूला झूलना बहुत पसंद करते हैं। झूला घर में तथा पार्क में भी लगाए जाते हैं। झ झ अक्षर से हमने तीन शब्द सीखा। झ से झंडा झंडा को अंग्रेज़ी में फ्लैग कहते हैं। झ से झाड़ू झाड़ू को अंग्रेज़ी में ब्रूम कहते हैं। झ से झूला झूला को अंग्रेज़ी में स्विंग कहते हैं। अगला अक्षर हम पढ़ेंगे इय। इय की सुनो तुम बात, खाली रहता यह दिन रात। बच्चों, इस अक्षर से कोई शब्द नहीं बनता, इसका केवल चंद्र बिंदु के रूप में उपयोग किया जाता है। इस चंद्र बिंदु से बने तीन शब्द हम आज पढ़ेंगे। हाँ देखिए यहाँ पे चंद्र बिंदु जैसे शब्द है चाँद। चाँद के ऊपर चंद्र बिंदु लगा हुआ है। चाँद को हम लोग अंग्रेज़ी में मून कहते हैं। गाँव गाँव के ऊपर देखिए चंद्र के आकार का बिंदी लगा हुआ है। गाँव को इंग्लिश में कहते हैं विलेज। पाँच पाँच के ऊपर देखिए चंद्र बिंदु लगा हुआ है। पाँच को अंग्रेज़ी में कहते हैं फाइव। अगला अक्षर है ट। ट से टमाटर। यह है बड़ा गुणकारी, रखता सेहत का ख्याल हमारी। बच्चों, टमाटर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसे सब्ज़ी में डालकर उपयोग करते हैं। इसे कच्चा सलाद के रूप में भी खाते हैं। इसे मीठी चटनी और तीखी चटनी भी बनाई जाती है। ट से टोपी।
बच्चों, टोपी अलग अलग प्रकार के बनाए जाते हैं। टोपी गर्मी, ठंड और बरसात से हमारी रक्षा हो सके, इसलिए उपयोग करते हैं। धूप में सूती कपड़े का बना टोपी उपयोग करते हैं। ठंड के मौसम में ऊनी टोपी का उपयोग करते हैं। ठंड हवा से बचने के लिए भी इसका उपयोग होता है। बरसात में प्लास्टिक की बनी टोपी का भी उपयोग किया जाता है। अगला अक्षर है ट से ही टोकरी। ट से टोकरी। टोकरी का उपयोग फल, फूल रखने के लिए किया जाता है। यह बाँस से बनाई जाती है। बाँस छीलकर लंबी लंबी पट्टियाँ निकाली जाती है और उसे रंग भी दिया जाता है। बाँस की टोकरी का उपयोग शादी में उपहार पैक करने के लिए भी किया जाता है। ट से टमाटर। टमाटर को अंग्रेजी में कहते हैं टोमेटो। ट से टोपी। टोपी को कहते हैं कैप। ट से टोकरी। टोकरी को कहते हैं बास्केट। बच्चों, अब हम व्यंजन के तीन अक्षर पढ़ना सीखे, झ, ञ, ट। अब हम इसे लिखना सीखेंगे। सबसे पहले इस प्रकार से रेखा को खींचिए। इसके बाद बीच में एक छोटी सी स्लीपिंग लाइन लीजिए। अब एक स्टैंडिंग लाइन खींचिए। उसके बाद ऊपर स्लीपिंग लाइन लीजिए। झ से झंडा। यह बनाने के लिए सबसे पहले इस प्रकार कीजिए। बीच में एक छोटी सी लाइन लीजिए। अब एक स्टैंडिंग लाइन लीजिए और ऊपर से स्लीपिंग लाइन लीजिए। हो गया हमारा इय। छोटी सी लाइन लीजिए, फिर इसमें आधा गोल बनाइए, उसके बाद उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन दीजिए। ट से टमाटर हो गया। अब हमने झ, ञ, ट पढ़ना और लिखना सीखे और संबंधित कुछ शब्द हिंदी और अंग्रेजी में सीखे। आप लोग इसे पढ़ने और लिखने का प्रयास कीजिए। वर्कबुक पेज नंबर सोलह सत्रह पूरा कीजिए। धन्यवाद।